एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, यह अमीन के लिए चौथा प्रैक्टिस सेट है। इसके पहले मैंने तीन प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिए हैं, नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख लें। फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि समय से नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए फटाफट चौथा प्रैक्टिस सेट देखते हैं। इसमें टोटल 50 प्रश्न है फ्रेंड्स, ठीक है, जिसमें आपको 35 प्रश्न है जो जीके जीएस से है और 15 प्रश्न है जो हिंदी से है। तो चलिए इस वीडियो का पहला प्रश्न को देखते हैं। आपका पहला प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है कि गांधी ने निम्नलिखित में से किस पर बल दिया? तो गांधी जी ने किस पे बल दिया था? इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, राजनीति का विकेंद्रीकरण पर बल दिया था गांधी जी ने। देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है। तो पहला का जो आंसर हो जाएगा सी, गांधी जी ने किस पे बल दिया था? तो राजनीति का विकेंद्रीकरण, पहला का हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर दो जो देखिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर दो आपका सामने है कि भारतीय संविधान स्पष्टतः प्रेस की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता की व्यवस्था नहीं करता, परंतु यह स्वतंत्रता अंतर्निहित है किस अनुच्छेद में? तो प्रेस की स्वतंत्रता मेरे ख्याल से आप लोग जानते होंगे। तो पहला प्रश्न नंबर दो का जो सही आंसर हो जाएगा जो ए हो जाएगा, उन्नीस का ए या कहीं पे क दिया हुआ रहता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्रेस की स्वतंत्रता किसमें है? तो उन्नीस के ए या उन्नीस के क में है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अकबर ने जजिया की समाप्ति की। जजिया एक कर था, ठीक है फ्रेंड्स। तो अकबर ने जजिया कर को कब समाप्त किया था? तो इसको अकबर ने पंद्रह पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में जजिया कर को समाप्त कर दिया था, ठीक है फ्रेंड्स। इसको बाद में फिर औरंगजेब ने लागू किया था, सोलह सौ उनासी ईस्वी में फिर लागू कर दिया था औरंगजेब ने। तो यहाँ प्रश्न पूछा जा रहा है कि अकबर ने जजिया कर को समाप्त कब किया था? तो पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में समाप्त किया था। काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर चार को देखिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पूछा जा रहा है कि महात्मा बुद्ध का संबंध किससे है, यानी महात्मा बुद्ध थे जो किस कुल से संबंधित थे? तो महात्मा बुद्ध थे जो शाक्य कुल से संबंधित थे। अगर प्रश्न पूछा जाए कि महावीर भगवान कौन कुल, कौन सा कुल से संबंधित थे, तो वो थे क्षत्रिय कुल से संबंधित थे, ठीक है फ्रेंड्स। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि जो गौतम बुद्ध थे यानी महात्मा बुद्ध थे वो शाक्य कुल के क्षत्रिय थे, जबकि महावीर भगवान थे वो ज्ञात्रिक कुल के क्षत्रिय थे। दोनों याद रखिएगा। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न नंबर पांच देखिए कि हिस्टोरिका के लेखक कौन है? तो हिस्टोरिका के लेखक हेरोडोटस मिल जाता है फ्रेंड्स, ही से हिस्टोरिका और हेरोडोटस एक है, ठीक है। और हेरोडोटस को आपको क्या कहा जाता है? इतिहास का पिता कहा जाता है। और हेरोडोटस कहाँ के रहने वाले थे? तो ये थे जो यूनान के रहने वाले थे, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्रश्न नंबर छः को देखते हैं। प्रश्न नंबर छः है, सल, सल्तनत काल में किस भाषा को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर छः का देखिए सही आंसर क्या होगा।
कि सल्तनत काल में किस भाषा को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया था? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी, फारसी को राजभाषा का दर्जा दिया गया था। प्रश्न नंबर सात को देखिए। प्रश्न नंबर सात है कि ईरानी पद्धति सिजदा की शुरुआत किसने की थी? ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर सात का सही आंसर गेस कीजिएगा। तो <clears throat> ईरानी पद्धति सिजदा या कहीं पर सजदा भी लिखा रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, ईरानी पद्धति सिजदा की शुरुआत किसने किया था? तो प्रश्न नंबर सात का हो जाएगा ए हो जाएगा बलबन ने। देखिए बलबन था ने क्या किया था? सिजदा एवं फोबोस। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, सिजदा एवं पोबोस को प्रारंभ किया था। ठीक है, सिजदा के साथ साथ पोबोस भी याद रखिएगा। किसने शुरू किया था? तो बलबन ने किया था। चलिए प्रश्न नंबर आठ को देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर आठ का सही आंसर गेस कीजिए, तो इसका क्या होगा? तो प्रश्न नंबर आठ का जो सही आंसर हो जाएगा आपका हरिपुरा। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी? तो हरिपुरा अधिवेशन। अभी कब हुआ था? तो ये भी याद रखिएगा उन्नीस सौ आपको अड़तीस में। ठीक है फ्रेंड्स, उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था आपका हरिपुरा अधिवेशन, उसका अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने किया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा डेट भी। चलिए प्रश्न नंबर नौ को देखते हैं। कहता है जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नजदीक होता है तो ऐसी स्थिति क्या कहलाती है? तो गेस कीजिए प्रश्न नंबर नौ का सही आंसर क्या होगा। तो जो जब चंद्रमा है जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है तो स्थिति क्या कहलाता है? तो प्रश्न नौ का हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है कि जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है तो स्थिति क्या कहलाती है? तो उपभू कहलाती है। प्रश्न नंबर नौ का जो सही आंसर आपका हो जाएगा डी हो जाएगा, उपभू, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक लीप वर्ष में होते हैं, एक लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? सिंपल सा प्रश्न है, इसका आंसर सब जानते होंगे। ऐसे जनरली तीन सौ पैंसठ का होता है, लेकिन लीप ईयर होता है एक दिन बढ़ जाता है, तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, तीन सौ छियासठ दिन का हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि पंचशील सिद्धांतों का प्रतिपादन कब किया गया था? प्रश्न नंबर ग्यारह का सही आंसर गेस कीजिए। तो पंचशील समझौता कब हुआ था पूछा जा रहा है मोटा मोटी। तो आपका जो पंचशील समझौता हुआ था उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ था। ये पंचशील समझौता हुआ था वो भारत एवं चीन के बीच में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। तो पंचशील समझौता कब हुआ था? उन्नीस सौ जून उन्नीस सौ चौवन में भारत और चीन के बीच में हुआ था। अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर बारह को देखिए। प्रश्न नंबर बारह आपका सामने है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी, गेस कीजिए, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतालीस यानी सी। ठीक है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था। चलिए प्रश्न नंबर तेरह को देखते हैं। तेरह का है अक्षांश का तात्पर्य है। तो जो तेरह नंबर प्रश्न है उसका सही आंसर आपका हो जाएगा डी हो जाएगा। अक्षांश का तात्पर्य है कि सूर्य की किरणों की अपेक्षा यामो सॉरी यामयोत्तर की कोणीय दूरी, ठीक है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। अक्षांश का तात्पर्य क्या है? तो सूर्य की किरणों की अपेक्षा याम्योत्तर की कोणीय दूरी को क्या कहा जाता है? अक्षांश कहा जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरह का प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। अक्षांश का तात्पर्य क्या है? फिर से एक बार देख लें, सूर्य की किरणों की अपेक्षा याम्योत्तर की कोणीय दूरी। चलिए प्रश्न नंबर चौदह को देखिए। प्रश्न नंबर चौदह को पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, कैसे घूमती है? तो प्रश्न नंबर चौदह का हो जाएगा जो सभी जानते होंगे, पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। पृथ्वी अपनी धुरी पर कैसे घूमती है? तो पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। प्रश्न नंबर पंद्रह को देखें। प्रश्न नंबर पंद्रह है, कार्ल मार्क्स किस देश का निवासी था? कार्ल मार्क्स जिसने दास कैपिटल नामक बुक को लिखा था फ्रेंड्स, तो किस देश का निवासी था? तो ये था जो आपका जर्मनी का निवासी था, याद रखिएगा। कार्ल मार्क्स किस देश का निवासी था? जर्मनी। इन्होंने बहुत ही फेमस बुक दास कैपिटल लिखा था, वो भी आप याद रखें। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलह को देखते हैं। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग स्वीकार की गई थी? सिंपल सा प्रश्न है, मेरे ख्याल से सब जानते होंगे। प्रश्न नंबर सोलह का सही आंसर हो जाएगा सी, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर सोलह का जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा कि लाहौर के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग स्वीकार की गई थी? तो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। चलिए प्रश्न नंबर सत्रह को देखते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री की क्या होता है। तो प्रश्न नंबर सत्रह का गेस कीजिए। तो प्रश्न नंबर आपका सत्रह का सही आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। ठीक है, प्रधानमंत्री क्या होती है? नियुक्ति होती है। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए ये है इसका इससे संबंधित एक और जीएस बताता हूँ कि जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है वो अनुच्छेद आपका पचहत्तर, ठीक है फ्रेंड्स, अनुच्छेद अनुच्छेद पचहत्तर सॉरी अनुच्छेद पचहत्तर के एक के अनुसार, ठीक है फ्रेंड्स, अनुच्छेद पचहत्तर के एक के तहत लोकसभा के जो बहुमत दल के नेता होता है उन, होता है उसे उसकी नियुक्ति होती है किसके द्वारा? तो राष्ट्रपति के द्वारा होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रधानमंत्री क्या होती है? नियुक्ति होती है पचहत्तर के एक के अनुसार, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर अठारह को देखिए कि लोकतंत्र शासन की सफलता के लिए आवश्यक है। देखिए कॉमन सेंस का प्रश्न है, तो क्या होगा प्रश्न नंबर अठारह क्या कि लोकतंत्र शासन की सफलता के लिए आवश्यक है, तो शिक्षित जनता, आर्थिक समानता, नागरिक स्वतंत्रता। ठीक है, तो इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न को देखते हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसके द्वारा लिखा गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर उन्नीस का सही आंसर आपका हो जाएगा रूसो के द्वारा। सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसके द्वारा लिखा गया है? तो रूसो के द्वारा लिखा गया है। प्रश्न नंबर बीस को देखें कि भारत की मानक समय की या याम्योत्तर नहीं गुजरती है। तो प्रश्न नंबर बीस का जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश से गुजरती है, जबकि महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है। भारत की मानक समय की या याम्योत्तर नहीं गुजरती कहाँ से? तो महाराष्ट्र से। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न को देखिए कि इंडिया एनर्जी फोरम ने किस शहर में न्यूक्लियर एनर्जी कॉन कॉन्वलिक सॉरी कॉन्क्लेव, ठीक है, कॉन्क्लेव, फिर से देखते हैं कि इंडिया एनर्जी फोरम ने किस शहर में न्यूक्लियर एनर्जी कॉन्क्लेव 2019 का आयोजन किया है? तो ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर 21 का जो सही आंसर आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा डी हो जाएगा, नई दिल्ली में। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। इंडिया एनर्जी फोरम ने किस शहर में न्यूक्लियर एनर्जी कॉन्क्लेव 2019 एनईसी का आयोजन किया? तो नई दिल्ली में। चलिए प्रश्न नंबर 22 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 22 है कि दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ रांची में जारी तीसरे टेस्ट मैच में किस भारतीय ओपनर ने दो सौ उनचास गेंदों में अपने टेस्ट करियर का पहला दोहरा शतक जड़ा था? तो प्रश्न नंबर जो 22 है इसका सही आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, रोहित शर्मा ने। ठीक है, अगला प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न है कि विश्व में किस दिन गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो विश्व भर में किस दिन गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जाता है? तो तेईस का आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, सत्रह अक्टूबर को गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। चलिए प्रश्न नंबर चौबीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर चौबीस आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किस फुटबॉल खिलाड़ी ने इस वर्ष का गोल्डन शू खिताब जीता है? तो प्रश्न नंबर चौबीस का जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, लियोनेल आंद्रेस मेसी ने जीता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर 25 को देखिए। प्रश्न नंबर 25 है कि भारत और अमेरिका के मध्य आयोजित होने वाले संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार का कौन सा संस्करण हाल ही में आरंभ हुआ है? तो पच्चीस नंबर क्वेश्चन नंबर 25 का जो सही आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, यानी दसवां संस्करण आयोजन हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर 25 का सही आंसर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए प्रश्न नंबर 26 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 26 को देखते हैं कि स्त्रियों की तुलना में अधिक पुरुष वर्णांधता से पीड़ित हो सकते हैं क्योंकि, तो प्रश्न नंबर जो 26 है इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, उनमें केवल एक्स क्रोमोसोम होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो स्त्री होता है उसमें एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं और जो पुरुष होता है उसमें एक्स वाई क्रोमोसोम होते हैं। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि स्त्रियों की तुलना में अधिक पुरुष वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित हो सकते हैं क्योंकि उनमें केवल एक्स क्रोमोसोम होता है। चलिए प्रश्न नंबर 27 को देखिए। प्रश्न नंबर 27 है किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें, तो प्रश्न नंबर 27 का सही आंसर बी हो जाएगा, जिसमें प्रोटॉन की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें प्रोटॉन की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। चलिए प्रश्न नंबर 28 को देखते हैं। है भारी पानी वह भारी पानी वह पानी होता है।
गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। प्रश्न नंबर 28 का, तो प्रश्न नंबर 28 का जो सही आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान उसका आइसोटोप ले लेता है। तो भारी पानी वही वह पानी होता है जिसमें हाइड्रोजन का स्थान उसका आइसोटोप ले लेता है। तो प्रश्न नंबर 28 का सही आंसर सी हो जाएगा। फिर प्रश्न नंबर 29 को देखते हैं। हाँ फ्रेंड्स, तो देखिए प्रश्न नंबर 29 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 29 देखिए, 20 वर्ष की आयु पर मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होती है लगभग। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसका ऑप्शन तो आंसर दिया हुआ डी हुआ है, लेकिन हम लोग जैसा जानते हैं कि वयस्क जो मनुष्य होता है उसमें हड्डियों की संख्या कितना होता है, तो 206 होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, इसे याद रखिएगा कि जो वयस्क मनुष्य होता है उसका हड्डियों की संख्या कितना होता है, तो 206 होता है। चलिए प्रश्न नंबर 30 को देखते हैं। एच आई वी द्वारा होने वाला रोग है, तो मेरे ख्याल से सभी जानते हैं एच आई वी कौन होता है, एड्स होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 31 को देखिए कि 100 वाट का बिजली का बल्ब 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च कितना होगा, तो कितना होगा फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर आप हो जाएगा आपको 1 यूनिट होगा। ठीक है, इसका सही आंसर आपका प्रश्न नंबर जो 31 है उसका सही आंसर बी हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 1 यूनिट यानी 1 इकाई होगा। 100 वाट का बल्ब, बिजली का बल्ब अगर 10 घंटा जलता है तो कितना हो जाएगा, 1 यूनिट यानी 1 इकाई होगा। चलिए प्रश्न नंबर 32 को देखते हैं कि यदि किसी ऐनक के लेंस का पावर प्लस टू डायोप्टर हो तो इसके फोकस की दूरी होगी, तो क्या होगा इसका गेस कीजिए सही आंसर क्या होगा। प्रश्न नंबर 32 इसका सोल्व करके देखिएगा तो आपका जो सही आंसर आएगा इसका डी आएगा, 2 सेंटीमीटर होगा। यदि किसी ऐनक के लेंस का पावर प्लस दो डायोप्टर हो तो इसके फोकस दूरी क्या होगा, तो इसका सही आंसर आपका आएगा 2 सेंटीमीटर आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर 33 को देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक श्वसन क्रिया को प्रभावित नहीं करता है। तो प्रश्न नंबर 33 का जो सही आंसर हो जाएगा, गेस कीजिए क्या होगा, प्रश्न नंबर 33 का डी हो जाएगा। ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है जो नहीं प्रभावित करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक श्वसन की क्रिया को प्रभावित नहीं करता है, तो प्रश्न नंबर आपका 33 का सही आंसर डी और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है जो प्रभावित नहीं करता है। बाकी आपका कार्बन डाइऑक्साइड, प्रकाश और ताप है जो प्रभावित करता है, जबकि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है जो श्वसन क्रिया को प्रभावित नहीं करता है। चलिए प्रश्न नंबर 34 को देखिए। हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर 34 देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित रासायनिक क्रिया पर विचार कीजिए। तो आपका ये रासायनिक प्रतिक्रिया है, ऐसे सूत्र बना है C A O C L C L. तो देखिए विरंजक चूर्ण का सूत्र ये होता है C A O C L C L. ठीक है फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा ये पूछा जाता है विरंजक विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है, तो C A O C L C L. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर 35, एस्ट्रोजन स्रावित होता है। तो एस्ट्रोजन एक हार्मोन का नाम है, तो कहाँ से स्रावित होता है, तो अंडाशय द्वारा स्रावित होता है। प्रश्न नंबर 35 का जो सही आंसर हो जाएगा जो ए हो जाएगा।
कहाँ से होता है? तो आपको अंडाशय द्वारा स्रावित होता है। और फ्रेंड्स इससे संबंधित एक और पूछा है, पूछा जाता है कि एस्ट्रोजन अंडाशय द्वारा स्रावित होता है एवं प्रोस्टोजे प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है फ्रेंड्स, एक और होता है हार्मोन जो क्या उसका नाम है, प्रोजेस्ट्रॉन होता है, ठीक है, ये भी अंडाशय द्वारा स्रावित होता है, जो किसमें होता है, वो मादा में होता है, ठीक है फ्रेंड्स। आपका एस्ट्रोजन है जो आपको पुरुष में होता है और इससे संबंधित पूछा जाता है कि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है जो कहाँ स्रावित होता है, तो वो भी होता है अंडाशय द्वारा स्रावित होता है, लेकिन वो मादा में होता है, जबकि एस्ट्रोजन है जो आपका नर में होता है, ठीक फ्रेंड्स, इसे भी आप जरूर याद रखिएगा। चलिए ये पैंतीस प्रश्न जीके जीएस से देख लिए फ्रेंड्स। अब देखते हैं हिंदी से। हिंदी से देखिए प्रश्न नंबर छत्तीस से कह रहा है कि कौन सा बहुवचन है, माता, प्राण, किताब, लड़का, इसमें कौन सा है जो आपको बहुवचन है चुनना है। तो देखिए माता, लड़का और किताब है जो आपका एक वचन है, जबकि प्राण है जो हमें बहुवचन होता है, ठीक है फ्रेंड्स, प्राण बहुवचन के रूप में प्रयोग होता है, तो इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं कि क्या है, सैंतीस से अड़तीस में देखिए, प्रत्येक प्रश्न में एक शब्द दिया गया है जिसका संधि विच्छेद चार प्रकार से किया गया है, इनमें से केवल एक ही सही है, संधि विच्छेद का चयन कीजिए, यानी सही संधि विच्छेद का चुनने के लिए कह रहा है। तो नाविक, नाविक का क्या होगा, तो प्रश्न नंबर सैंतीस का ए हो जाएगा नौ जोड़ एक, बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, नौ जोड़ एक बराबर क्या होता है, नाविक होता है। तो प्रश्न नंबर सैंतीस का सही आंसर आपका ए हो जाएगा। प्रश्न नंबर अड़तीस के देखिए सुरेश, तो सुरेश का क्या होगा, संधि विच्छेद, तो प्रश्न नंबर अड़तीस का जो सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। सुरेश के सूर जोड़ ईश, याद रखिएगा फ्रेंड्स, दोनों ही टिपिकल है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो सुरेश का हो जाएगा क्या, अड़तीस का बी, सूर जोड़ ईश होगा और नाविक का नौ जोड़ एक होगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में से एक शब्द की वर्तनी के चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक विकल्प सही है, सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें शुद्ध शब्द को छांटने के लिए कह रहा है, तो चार दिया हुआ है, उसमें से एक सही है और बाकी है जो गलती है। तो कैलाश सिंपल है, कैलाश देखिए इसमें तालव्य होता है, तो उनचालीस का ये हो जाएगा। चलिए चालीस का कह रहा है आध्यात्मिक किस तरह से लिखा जाएगा, तो चालीस का जो सही आंसर आपका हो जाएगा जो बी हो जाएगा। आध्यात्मिक नहीं होता, आध्यात्मिक होता है, ठीक है, आध्यात्मिक इस तरह से लिखाता है, आध्यात्मिक। तो प्रश्न नंबर चालीस का सही आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर इकतालीस को देखते हैं। कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में से समास बताइए, प्रत्येक में कौन सा समास होगा। तो प्रश्न नंबर इकतालीस का जो सही आंसर हो जाएगा ए होगा, ठीक है। अवयवी भाव समास, ठीक है, जैसे प्रत्येक हो गया, प्रतिदिन हो गया, भर पेट हो गया, यथासंभव हो गया, ये सभी है जो अवयवी भाव समास के अंतर्गत आता है। तो प्रत्येक, प्रतिदिन, ये सब है जो अवयवी भाव समास। तो प्रश्न नंबर इकतालीस का सही आंसर ए हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर बयालीस को देखिए, बयालीस को कह रहा है त्रिफला, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए इसमें जो संख्यावाचक समास आता है, संख्यावाचक शब्द आता है, वो दिग्गु समास आता है, जिसे त्रि त्रिफला, अष्टकोण, षष्ठकोण, ये सब है जो दिग्गु समास के अंतर्गत आता है। तो त्रिफला इस तरह से जब भी आए, त्रिफला, षष्ठकोण, अष्टकोण, ये सभी आ जाएगा दिग्गु समास के अंतर्गत। तो बयालीस नंबर प्रश्न का सही आंसर डी हो जाएगा। चलिए अब देखिए तैंतालीस में क्या कह रहा है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करने वाले शब्द को छाटिए। तो यहाँ पर क्या भराएगा प्रश्न नंबर तैंतालीस का, इस अमर जीवन पर इतराओ मत, नहीं अमर जीवन नहीं होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें इसका सही आंसर तैंतालीस का हो जाएगा आपका बी हो जाएगा कि इस नश्वर जीवन पर इतराओ नहीं, क्योंकि जीवन का नाश होना है, ठीक है, मृत्यु सबकी होनी है, यानी जीवन है जो नश्वर है, अमर नहीं है। तो प्रश्न नंबर तैंतालीस का सही आंसर आपका बी हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौवालीस को देखें, प्रश्न नंबर चौवालीस आपके सामने है, यदि अपकृत्य होते रहे तो यहाँ क्या भराएगा, विकास, विनाश, हरास या आयास भराएगा। तो प्रश्न नंबर चौवालीस का जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, यदि अपकृत्य होते रहे तो विनाश अवश्यंभावी है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आप देखते हैं आपका पैंतालीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर पैंतालीस क्या हो है फ्रेंड्स, देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि नीचे दिए गए शब्दों के चार अर्थों में से एक गलत अर्थ को चिन्हित कीजिए। कनक मतलब क्या होता है? तो प्रश्न नंबर पैंतालीस, कनक मतलब कल के वीडियो में मैं बताया था, तो कनक मतलब क्या होता है, तो इसका कह रहा है गलत अर्थ को चिन्हित कीजिए। तो प्रश्न नंबर पैंतालीस का जो सही आंसर हो जाएगा सी, मदिरा, ठीक है। कनक मतलब आपको सोना, धतुरा, एक किस्म का गेहूं, ये सब है जो इसके अंतर्गत आता है, जबकि एक गलत अर्थ है तो मदिरा, मदिरा मतलब शराब होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो नीचे दिए गए शब्दों के चार अर्थों में से एक गलत अर्थ को चिन्हित कीजिए, तो इसका ये हो जाएगा आपका सी पैंतालीस का। चलिए प्रश्न नंबर छियालीस को देखिए, अर्थ, अर्थ का मतलब क्या क्या होता है, जिसमें गलत है जो छाटना है। तो प्रश्न नंबर छियालीस का हो जाएगा जो धन होता है, मतलब होता है, संपत्ति भी होता है अर्थ के मतलब, जबकि धर्म नहीं होता है। तो प्रश्न नंबर छियालीस का सही आंसर डी हो जाएगा। चलिए सैंतालीस अड़तालीस देखते हैं। नीचे दिए मुहावरा के बारे में पूछा जा रहा है कि तिल का ताड़ बनाना, सिंपल सा है, आप गेस कर सकते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस का क्या होगा, तिल का ताड़ बनाने अनावश्यक विस्तार, ठीक है, क्या अनावश्यक विस्तार होगा, तिल का ताड़ बनाना अनावश्यक विस्तार। अगला प्रश्न नंबर देखते हैं, प्रश्न नंबर अड़तालीस को घड़ों पानी पकड़ना, ठीक है, घड़ों पानी पकड़ना का अर्थ क्या होता है। प्रश्न नंबर अड़तालीस का सही आंसर होगा डी, यानी लज्जित होना होता है, घड़ों पानी पकड़ना अर्थात लज्जित होना। चलिए उनचास नंबर प्रश्न में क्या कर रहा है, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुके अनेक शब्दों का एक शब्द है, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्रश्न नंबर उनचास का देखिए, उनचास का क्या होगा, तो जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका है उसे क्या कहते हैं, इंद्रजीत कहते हैं। प्रश्न नंबर पचास को देखें कि सिर से लेकर पैरों तक को क्या कहा जाता है, इसका तो मेरे ख्याल से जानते होंगे अपाद मस्तक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर से लेकर पैरों तक को क्या कहा जाता है, अपाद मस्तक कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये चौथा प्रैक्टिस सेट था, प्रैक्टिस सेट था। इसी तरह से मैं आपको कंटिन्यू प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करता रहूँगा। इसके बाद है फ्रेंड्स जो Subject wise topic wise Bihar Amin के लिए मैं वीडियो प्रोवाइड करूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी प्रैक्टिस सेट चल रहा है तो सभी प्रैक्टिस सेट को देखते जाएं। क्वेश्चन का लेवल इसी टाइप का रहेगा, इससे कुछ आपको आइडिया मिलेगा। और जितना ज़्यादा से ज़्यादा जीके जीएस पढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कवर करें फ्रेंड्स, तभी आपको एग्जाम में सहूलियत होगा और फ़ायदा होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए thank you, धन्यवाद।